केंदरी ग्रीय मंतरी राजना सिंग ने बैजनात में रैली के दुरान कहा कि हमने फौज को आदेश दिये हैं कि पाकिस्तान को सफेद जंडे ना दिखाकर अंगिनत गोलियों की बोचार करनी है। का मुखिया उस पर भी भरष्टचार के आरोप लगे हैं और परदेश में भरष्टचारी मुख्यमंतरी है उस पर गंभीर आरोप लगे हैं सीबी आई जांच कर रही हैं एडी जांच कर रही हैं क्या ऐसे ही देश चलेगा राजना सिंग ने कहा कि 28 वर्ष पहले बेनामी संपती को लेकर एक्ट बनाया गया था लेकिन उसे कांग्रेस ने लागू नहीं किया उन्होंने कहा कि उनकी सरकार ने 2016 में एक एक्ट लागू किया है और एक साल में साड़े 800 करोड की बेनामी संपती को जब्त भी किया है कि अदर में कांग्रेस के दैत की ईूपीय संकार थी मैंos के उपर हजार दो हजार करोड कि भी लाखों करोड के वे इससा अ क्यारोप की उस सरकार के मंद्रियों को टीम की हवा खानी पड़ी और हिमाचल की बाद कि हिमाचल सरकार का मुख्या उसके उपर भी रष्टाचार क्या रोब क्या कारण है यहां जहां भी कामरत सरकार चलाती है उसके नेताओं के उपर उसके मंत्रियों के उपर मुख्य मंत्रियों के उपर रष्टा चार के आरोब लगने क्यों नहीं भाजबा के मुख्य मंत्रियों के उपर आरोब लगने मैं आप से पूछना चाहता हूँ बैनो भाईयो एक भी ताली नहीं वह नी चाहिए यलि हमारी कोई बात जलत हो क्योंकि मैं आपके आँखों में धूल छोट कर ओथातिल नहीं करना चाहता हूं छे वर सव तक्टल विहालाईच की सरकार रही है क्या कोई उमलिव उठाकर कह सकता है किसी मंद्री के दामन पर गरहने शार की द्रहक लगी हुई है ताहरे तीन वर्सों से यहां हमारी सरकार है कोई कह सकता है कि हमारी सरकार के किसी भी मंत्री के दामन के उपर कोई धरश्टाशार की दाग लगी होई है बहनों भाईयों मैं समझता हूँ ही राइने टिक शेत्र में काम करने वाला कोई भी नेता यह लिए उसके उपर आरोप लगता है और प्रथम द्रष्टिया जिसे अंग्रेजी में प्राइमा फिसाई कहते है यह लिए आरोप सुध हो जाता है पहली जाज में यह आरोप लगता है कि इसके उपर इसने व्रस्टाचार किया है और यहां आरोग वह पहली आता है नेता का यह नईतिक धर्म होता है वो अपने पद से त्याग पत्र दे दे और तब तक उत पद को स्रीकार न करे जब तक पह आरोग मुट्ड नहीं हो जाता है यह नेता का चेनि प्रहो ने लोक лाज के नहीं चल सकता है परिवार में भी जब तक लोक लाज नहीं होगा परिवार नहीं चल सकता है वैसे ही देश का लोक तंदर भी बिना लोक लाज के नहीं चल सकता है लेकिन यहां आरोप लगे हुए हैं गंभीर आरोप लगे हैं सिवियाई जाच चल लई है एडी की जाट चल लही है और डंके की जोट पर खड़े होकर जंता के भी जोट मात रही है क्या ऐसे ही देश शेलेगा आजाली के 70 वरसों में 55 वरसों तक लगातार आपने कांगर्स की हुपूमत देखी है मेरे बहनों भाई भरस्टा चाहत पर जिस प्रकार से करारा प्रहार इस कांगर्स के द्वारा होना चाहिए था कांगर्स ने कभी नहीं किया मैं एक उदा पर देना चाहता हूँ उसकी हुपूमत तक दुनिया के गरीब देशों में गिना जाता रहा यहालत रही है मारत की क्या कारण है बेरोज़गारों की संख्या दिरंतर पढ़ती रही है क्या किया कांग्रेश में बहनों बाईयों 55 वरसों का समय किसी देश के भविश्च को बनाने के लिए कोई कम समय नहीं होता और हमारे प्रजानमंत्री ने जो करा हैं कि जादा हमको समय नहीं चाहिए 2022 आते हम एक नए भारत का अंदिर्मान करके सारे विश्च को हम दिखा देगे कैसे सरकार चलाई जाती है भारत के अर्थे बहुस्ता लड़ खड़ा रही है कि अब तीन महीने तीन महीने जीडीपी थोड़ी कम हो गई की बस दूसी पर यकि आप इतिहास उताकर देख लिए एक वार्टर यानि तीन महीने में कांगर्स का दातन कालो तवा कोई हो सबकी जीडीपी उपर नीशे यह वोती ही रखती है साभावी का यह वोती ही रखती है उसको लेकर बावाल खड़ा कर दिया है वहीं अपने संबोधन के दुरान मुल्क राज प्रेमी ने कहा कि वे साधारन परिवार से संबन्द रखते हैं और लोगों को उन्हें एक बार मौकाद देना चाहिए परदेश में ऐसी बरश्ट सरकार थी जिसके मुखिया राजा भीर बंदर सिंग्जी थे जिनका पाँच बसका कारेकाल दिल्ली मैकोड के चक्रों में लगा रहा बिकास की गदी रुकी मैं तो सिर्फ अपने विजान वक्षी इतर की बात करना चाहता हूँ मित्रों यहां के इस्थान ये विजाएक बार बार कहते हैं कि मैंने करोणों का बिकास किया अगर आपके सामने हैं पर करोणों का किया कि कितने का किया सुमयक का अबाब है मैं आप सभी निवेदर से जनता से मैं अपना सर जुपा कर नमन करता हूँ कि 2012 मैं मुझे सिर्फ 10 दिनों मैं आपने जो प्यार दिया था उस से बड़ा प्यार आपने लोगसवा के चनाप हमें दिया जिसमें बैइन आप जानसावा क्षेतर को 14555 के लेड़ दे जनता से मिला हूँ आज मुझे लगता है कि अगर आपने मुझे 9 तारी को अपना प्यार दिया तो एक सेवर की तरह मैं आपकी सेवा करूँगा और हमेशा आपका रिड़ी रहूगा